जो सरकारी सुविधाएं होती हैं आवास के तहत आवास मिलने की, आपको कुछ इस बारे में जानकारी है?
जानकारी यही है, पहले लोहिया आवास आए थे तो अठारह आवास बने थे। मेरा नाम आया लिस्ट में, मुझे मेरा कट गया, दूसरे को बनवा दिया।
क्यों बना, क्यों हुआ ऐसा हुआ कि आपका नाम कट गया?
प्रधान खिलाफ पार्टी का था, इसलिए उसने दूसरे को दिलवा दी कि एक घर में तीन नहीं बनेंगी,
अच्छा, एक घर में तीन नहीं बने।
तीन नहीं बनेंगी ये, इसलिए मेरी कटवा दी। फिर दोबारा मेरा नाम आया तो फिर दोबारा भी।
और क्या क्या आपको सुविधाएं जो मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली अब तक?
हमें तो कोई सुविधा नहीं मिली। चार साल शादी को हुई है, तब से कच्चे घर में रह रहे हैं, शौचालय भी नहीं है।
तो आपने कभी किसी विधायक के पास जाके, प्रधान के पास जाके गुजारिश नहीं करी कि हमें भी एक घर चाहिए?
करी बनने दिखाई का हम कॉलोनी तुम्हें दिब्बाए गए और बिन्ने कटवाए दई कटवाए दई बिन्ने। हाँ परेशानी हमारी इतनी है, हमारी कोई सुनाई करता ना और वोट न को आ जाता।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव नेताओं के सर पर है। कोई कहता है हमने राम मंदिर बनवा दिया, कोई कहता है तीन तलाक खत्म करवा दिया, कोई कहता है कि चुनाव के बाद हम ये ये कर करके दिखाएंगे। लेकिन SunniceNews की टीम उत्तर प्रदेश के तमाम जिलों में, तमाम गांवों में दौरा करने का काम कर रही है, विकास को ढूंढ रही है, विकास की तलाश कर रही है। लेकिन हम जब गांव कस्बों में जाते हैं तो हमें विकास की डोर कहीं नहीं नज़र आती। ऐसा ही एक Sirsaganj का एक गांव है मलापुर, जहां पर ये एक गांव है। इसमें अगर मैं घर की बात करूं तो एक परिवार ऐसा भी है जिसके पास खुद की छत नहीं है, वो सिर्फ मिट्टी के कच्चे घर में रहने को मजबूर है। परिवार की तस्वीर तस्वीरों में आप परिवार को देख सकते हो। इनका कहना ये है कि सरकारी सुविधाएं इनको कुछ भी नहीं मिली। इनसे बातचीत कर लेते हैं। क्या नाम है? सबसे पहले तो आप अपना नाम बताइए।
मेरा श्याम सुंदर नाम है।
श्याम सुंदर नाम है। क्या आपको जो सरकारी सुविधाएं होती हैं आवास के तहत आवास मिलने की, आपको कुछ इस बारे में जानकारी है?
जानकारी यही है, पहले लोहिया आवास आए थे तो अठारह आवास बने थे। मेरा नाम आया लिस्ट में, मुझे मेरा कट गया, दूसरे को बनवा दिया।
क्यों बना, क्यों हुआ ऐसा हुआ कि आपका नाम कट गया?
प्रधान खिलाफ पार्टी का था, इसलिए उसने दूसरे को दिलवा दी कि एक घर में तीन नहीं बनेंगी,
अच्छा, एक घर में तीन नहीं बने।
तीन नहीं बनेंगी ये, इसलिए मेरी कटवा दी। फिर दोबारा मेरा नाम आया तो फिर दोबारा भी गोल है।
तो कितना समय हो गया आपको इस कच्चे घर में रहते हुए?
मुझे हो गई बीस साल है, पच्चीस।
बीस साल हो गए।
हाँ।
कई सरकारें आई, कई सरकारें गई, लेकिन बीस साल बहुत लंबा समय होता है। परिवार कच्चे घर में रहने को मजबूर है। शौचालय की व्यवस्था क्या कुछ है, इनसे बातचीत करते हैं। महिलाएं भी है इस परिवार में। क्या नाम है आपका?
सीमा।
अगर घर के हालात हमने देख लिए, शौचालय की स्थिति क्या है? प्रधानमंत्री कह रहे कि हमने घर घर तक, गांव-गांव तक शौचालय पहुंचा दिए। क्या शौचालय है आपके पास?
हमारे पास शौचालय भी नहीं है, घर भी नहीं है।
और क्या क्या आपको सुविधाएं जो मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली अब तक?
हमें तो कोई सुविधा नहीं मिली। चार साल शादी को हुई है, तब से कच्चे घर में रह रहे हैं, शौचालय भी नहीं है।
शौचालय भी नहीं। माता जी क्या नाम है आपका?
सोनकली।
कितना समय हो गया आपको इस कच्चे घर में रहते हुए?
हमें तो जे जे हमें तो बीस वर्ष हमें तो हमें जो लड़का आए वहाँ वहाँ बाइक नहीं हाँ हाँ हाँ।
बीस बाईस साल हो गए। तो आपने कभी किसी विधायक के पास जाके, प्रधान के पास जाके गुजारिश नहीं करी कि हमें भी एक घर चाहिए?
करी बनने जो कही का हम कॉलोनी तुम्हें दिब्बाए गए और बिन्ने कटवाए दई कटवाए दई बिन्ने। हाँ परेशानी हमारी इतनी है हमारी कोई सुनाई करता ना और वोट न को आ जाता है।
तो अभी कोई हाल फिलहाल में आपके पास आया वोट मांगने?
अब कोई नहीं आया है।
तो इस बार आप मतदान करेंगे? हाँ, क्या क्या कह रहे हैं भाई साहब?
मतदान करेंगे, देखेंगे कौन सा नेता आ रहा है, क्या कह रहा है हमसे, हमें कुछ मिलेगा क्या नहीं।
कोई कोई नेता अगर आपके घर आता है, आपके दरवाजे, तो आप क्या शर्त रखेंगे?
हम तो यही शर्त रखें, हमको आवास मिलना चाहिए और सुविधाएँ जितनी सरकारी हैं वो मिलना चाहिए हमको। हम हमको कोई सुविधा नहीं मिल रही।
सरकारी सरकारी सुविधाएं मिलनी चाहिए। आपका नाम क्या है?
सर मेरा नाम जीतू है।
आप भी इन्हीं परिवार के सदस्य हैं?
मैं हाँ इन्हीं परिवार से हूँ सर। पर
अच्छा, इन्हीं बिरादरी से। तो क्या लगता है गांव में कुछ विकास हुआ है? उत्तर प्रदेश में कुछ विकास हो रहा है?
अभी तो इस गांव में कोई विकास नहीं हुआ है, सिर्फ आरसीसी हो गई है खाली और अन्यथा कोई विकास नहीं हुआ है। जो कॉलोनी आई थी सोलह, उसमें से इनका नाम था, उनका कटवा दिया गया है। कई भी नाम थे, एक तो श्री कृष्ण थे, मतलब कई थे, सरोज कुमार था, तीन चार लोगों के नाम कट गए हैं।
कई लोगों के नाम काट तो वजह क्या है कि नाम कटवा दिए? प्रधान गलती कर रहा है या विधायक कर रहा है, कौन कर रहा है?
इस इस गांव का प्रधान था, वो खिलाफ था हम लोगों के परिवार से, तो मतलब उसने कॉलोनी कटवा दी। और भी हैं हाँ।
कॉलोनी के नाम नाम कटवा दिए। तो Sirsaganj विधानसभा है, मलापुर गांव है, लोगों से हमने बातचीत करी, इस गांव के हालात देखे, गांव के हालात में विकास तलाशने से भी नहीं मिल रहा। लोगों का कहना है कि करीब 20-22 साल हो चुके हैं इस कच्चे मकान में रहते हुए, ना तो कोई प्रधान इनकी सहायता करता है, ना ही कोई विधायक, ना ही कोई सांसद। तो बात यह है कि जब राम मंदिर पर बात होती है तो विकास को, विकास के मुद्दे को लोग अक्सर भूल जाते हैं, नेता नेता भी भूल जाते हैं, जबकि हकीकत में राम मंदिर से ज़्यादा इस विकास की ज़रूरत है जो लोगों के सर पर छत बनाता है। फिलहाल के लिए इतना ही। SunniceNews के लिए कैमरा पर्सन आकार के साथ मैं विशाल, धन्यवाद।